बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है वो मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताऊंगी। ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, डिस्कस कर चुकी हूँ, बोर्ड पे आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, बट मुझे ये इंपॉर्टेंट लगते हैं टॉपिक्स, तभी मैं आपके साथ अगेन वीडियो शेयर करना चाहिए। स्टूडेंट, फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं bio statistics. जब bio statistics की बात हो रही है तो इसमें हम हिस्ट्री डिस्कस करेंगे, इंट्रोडक्शन डिस्कस करेंगे, मीनिंग ऑफ statistic बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, या bio statistic क्या है, ब्रांचेज ऑफ statistics को डिस्कस करेंगे, uses, application and scope of and function of statistic हमारे पास, हम इसको अगेन डिस्कस करेंगे। Statistic एंड parameter में डिफरेंस क्या है, population and sample में क्या डिफरेंस है, variables, टाइप्स एंड examples मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी, types of data and scale of measurement and errors of measurement, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये ऑलरेडी मैं आप लोगों के साथ बोर्ड पे डिस्कस कर चुकी हूँ, लेकिन क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं तो मैं आपके साथ कुछ अच्छे नोट्स शेयर करूँगी ताकि स्टूडेंट आप ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प ले सकें और ज़्यादा से ज़्यादा आप उस चीज़ को ऐड कर सकें, आप अपना डेटा जो है इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकें। स्टूडेंट, हिस्ट्री तो आपके पास ये सामने लिखी हुई है जो कि आप इजीली देख सकते हो। अब हमारे पास statistic बेसिकली है क्या स्टूडेंट, अगर हम statistics का देखें ना वर्ड, तो आप बेसिकली क्या कहते हो कि हमारे पास ये वर्ड जो है ये कम आया है स्टेटस से। स्टेटस mean होता है पॉलिटिकल स्टेट को आप कह रहे हो, तो थ्री प्लेसेस में यूज़ हो रहा होता है statistics का। बेसिकली आप क्या होता है कि अगर आप डेटा को प्रेजेंट कर रहे हो, ड्रॉ कर रहे हो, एनालाइज कर रहे हो एंड then अपना जो कंक्लूजन है वो ड्रॉ कर रहे हो, that is called the statistic. ठीक है, हम statistics को क्या कहते हैं, the process drawing, analyzing, representing and obtain result about data is called the statistic. कि जब आप डेटा को ड्रॉ कर रहे हो, एनालाइज कर रहे हो, रिप्रेजेंट कर रहे हो और फिर रिजल्ट ऑब्टेन कर रहे हो, that is called the statistic. अब वर्ड statistic हमारे पास लैटिन वर्ड है और ये आपके पास हमारे पास स्टेटस है, I mean पॉलिटिकल स्टेट है, और थ्री मीनिंग्स में यूज़ भी हो रहा है जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। The word statistic convey a variety of meaning to the people in different walks of life. Different इसके मीनिंग्स आएंगे जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। अब डिफाइन कर रहे हैं statistics को। देखिए स्टूडेंट, अगर आपके पास एक चीज़ ड्रॉ डेटा आपके पास है तो आपको उसको एनालाइज करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, किसी भी उसके बारे में आपको कंक्लूजन देना बड़ा मुश्किल हो जाता है। और वही डेटा अगर आपको एक अच्छे शेप में प्रेजेंट किया जाए, ग्राफिकली रिप्रेजेंट किया जाए, डायग्रामेटिक डायग्रामेटिकली फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की सूरत में उसको रिप्रेजेंट किया जाए, तो बहुत ही अच्छे और लास्ट लॉन्ग जो है आपके माइंड पे एक्सप्रेशन डालता है जो कि आपको लास्ट तक याद रहते हैं और आप इजीली उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर सकते हो। हम कहते हैं statistic is the discipline that concern the collection, organization, analysis, interpretations and presentation of data. अभी मैंने आपको बताया कि हमारे पास statistics क्या है। हम कहते हैं the process drawing, analyzing, result, representing and obtain result about data is called a statistic. फिर in applying statistics to a scientific, industrial और social problem, it is conventional to begin with a statistical population और a statistical model to be studied.
स्टूडेंट हमारे पास जो statistics है अब तो वो ईच एंड एवरी फील्ड में यूज़ हो रही है, ठीक है। ये आपके पास इसकी डेफिनेशन प्रोवाइड की गई है जो कि बहुत ज़बरदस्त लिखी हुई है डेफिनेशन, आप इसको नोट करना है। इसी तरह अगर bio statistic की बात कर रहे हैं ना, तो आपके पास जो statistic है वैसे तो वो हर फील्ड में अब statistic यूज़ हो रही है और इंशाल्लाह मैं इससे रिलेटेड आपको नोट्स भी प्रोवाइड करूँगी। अब जितनी भी मेरे पास नोट्स हैं मैं आपको वो प्रोवाइड करूँगी ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा डेटा जो है कलेक्ट कर सकें। Biostatistic is the branch of statistic है applied to the biological and medical sciences, ठीक है। बायोलॉजी में यूज़ होती है, मेडिकल में। जिस तरह हम टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस की बात करते हैं स्टूडेंट, टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस क्या होता है? अगर मैं डिस्क्राइब करूँ statistic में आप हाइपोथेसिस बना रहे हो, टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस। अब जैसे कि आप अभी रिसेंटली देख लो कि कोरोना वायरस आया हुआ बहुत इन है, इसमें क्या है स्टूडेंट कि आप उन किसी भी ड्रग के बारे में, किसी भी दवाई के बारे में जब आप हाइपोथेसिस बनाते हो कि क्या ये अफेक्टिव है फॉर द पार्टिकुलर डिजीज़ के लिए या नहीं है, अगर वो अफेक्टिव है तो आप हाइपोथेसिस बना रहे होते हैं। इसी तरह bio statistic में, बायोलॉजी में, मेडिकल science में जो है statistic बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही होती है। हम हाइपोथेसिस बनाते हैं उस डिजीज़ के बारे में कि यह वाकई वो इस जो डिजीज़ जिसके लिए हम बेसिकली बना रहे हैं ये ड्रग, क्या उसके लिए ये इफेक्टिव है या नहीं है। ये तमाम कंक्लूजन आप statistics प्रोसेस को कंटिन्यू करके कंक्लूड करते हो। Biostatistic is the method used in dealing with statistic in the field of health sciences such as biology, medicine, nursing, public health and extra. अब तो खैर statistic जो है वो ईच एंड एवरी फील्ड में यूज़ हो रही है, लेकिन bio bio statistic क्योंकि मेडिकल से रिलेटेड है तो इस वजह से हम इसको अगेन डिस्कस करें। स्टूडेंट फिर हमारे पास क्या आ जाता है कि हम कहते हैं biostatistic is the term when tools of statistics. अब ये मैं bio statistics के बारे में बता रही हूँ। हमारे पास कहते हैं biostatistic is the term used when tools of statistic are applied to the data that is derive from the biological sciences such as medicine. मैंने अभी आपको एक एग्जांपल दे दिया। फिर हम कहते हैं any science demand precision for its development and so does medical science. For precision facts observation और measurement have to be expressed in figures. ठीक है, आप कोई भी चीज़ ले आप कोई भी ऑब्जर्वेशन इकट्ठी कर रहे हो, बेशक वो आ, किसी भी फील्ड से रिलेटेड है, आप उसको कन्वर्ट करोगे और उसको प्रोसीड करोगे following the method of the statistical. आप स्टैटिस्टिकल फील्ड से हेल्प लोगे। अभी कोई भी फील्ड है, आपके जो स्टैट्स है वो उसकी इंपॉर्टेंट रोल अदा कर रहा है, सेंट्रल वैल्यू अदा कर रहा है। रोल ऑफ bio statistic हमारे पास क्या होता है? Identify and develop treatment of disease and estimate their effects. जैसे कि मैंने अभी बताया कि आप कोई भी अगर ट्रीटमेंट कर रहे हो, कोई भी अप्लाई कर रहे हो, तो आप हाइपोथेसिस बना रहे होते हो क्या जो हमने स्टेटमेंट दी है क्या ये ट्रू है या नहीं ट्रू, तो यहाँ भी आप statistic यूज़ कर रहे हो। तो फिर identify risk factor of diseases कि क्या ये कितने परसेंट जो है आपको अच्छा रिजल्ट दे रही है, आप statistic यूज़ कर रहे हो। डिज़ाइन, मोनेटाइज, एनालाइज, इंटरप्रेट, क्योंकि हमने क्या कहा है, हमने कहा है कि जो हमारे पास statistic है वो प्रोसेस है drawing, analysing, representing obtain result about data. तो सबसे पहले जब भी आप कोई ऑब्जर्वेशन लोगे आप उसको एनालाइज करोगे, रिप्रेजेंट करोगे, फिर डेटा, फिर रिजल्ट कंक्लूड करोगे।
आप डायरेक्ट रिजल्ट कंक्लूड नहीं कर सकते, बल्कि आपको एक स्टैटिस्टिकल प्रोसीजर से गुजरना पड़ता है। फिर हम कहते हैं develop statistical methodologies to address question arising from medical public health data. यही चीज़ वही अगेन रिपीट करें। Locate, define and measure extent of diseases है। Ultimate objective improve the health of the individual and community, because biostatistics है तो हमने अपने जो प्रोसीजर्स हैं हम अगर उसको इम्प्रूव करेंगे तो हमारे पास जो रिज़ल्ट है उसमें एरर आने के चांसेस कम होंगे, गलतियाँ होने के चांसेस कम होंगे और हमें रिज़ल्ट जो है वो एग्जैक्ट मिलेगा। तो ये आपकी जो इंडिविजुअल या हमारी कम्युनिटी है उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट पैदा करेगा। या आपको एग्जांपल दी गई है स्टूडेंट, आपको बेसिकली mean इधर प्रोवाइड किया गया। अच्छा, mean क्या होता है? mean आपको सेंट्रल वैल्यू डिस्क्राइब कर रहे होते हैं कि आपकी सेंट्रल वैल्यू क्या है। तो यहाँ अगर इन्होंने mean ये एग्जांपल दिया है, अगर mean फाइंड किया है तो ये आपको डिफरेंट मीन्स प्रोवाइड किए हैं, या आपके पास mean इधर गिवन, ठीक है। तो mean जो होता है वो आपकी सेंट्रल वैल्यू जो है प्रोवाइड करता है, आपको सेंट्रल वैल्यू गिवन देता है। उसी के उन्होंने एग्जाम्पल दे दिए। अब student, statistic is an important tool for microbiology. Statistical tools are used to collect, organize, analyze, interpret numerical data. अच्छा, numerical data क्या होता है? जिस तरह हम क्वांटिटेटिव या क्वालिटेटिव की टर्म यूज़ करते हैं, ये मैं आपको बताती चलूँ। एक हमारे पास होता है क्वांटिटेटिव, एक होता है क्वालिटेटिव। अब क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव में फ़र्क क्या है स्टूडेंट? जो क्वांटिटेटिव होता है numerical data को इंक्लूड करता है, और जो आपके पास क्वालिटेटिव होता है it's include the characteristics, वो आपके करेक्टरिस्टिक्स के। फॉर एग्जांपल क्वांटिटेटिव डेटा के अगर आप वेट ले रहे हो, ठीक है, अगर आप ले रहे हो एज ले रहे हो, इसी तरह अगर आप ले रहे हो वेट, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं हम कन्वर्ट करेंगे या लेंगे उनको numerical data में। क्वालिटेटिव क्या है कि करेक्टरिस्टिक्स को डिस्क्राइब करता है, जैसे हम आई कलर ले रहे हैं, ठीक है, आई कलर को हम कभी मेजर नहीं कर सकते numerical. हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि जो आपने डेटा लिए हैं या किसी आई कलर को हम ये कह सकते हैं कि ये अच्छा है, लेकिन हम उसे numerical में, numerical data में मेजर नहीं कर सकते। तो ये हमारे में डिफरेंस होता है क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव डेटा में। अब हमारे पास क्या होता है कि जो स्टैटिस्टिकल टूल्स है ना वो कलेक्ट करता है, एनालाइज करता है, ऑर्गेनाइज करते हैं, इंटरप्रेट, रिजल्ट कंक्लूड करता है of the numerical data they. Inferential statistics allow investigator to make generalization and predictors predictions और to estimate the relationship between variable using incomplete information. अब हमारे पास वर्ड यूज हुए inferential statistic. Student, inferential क्या होता है? ये इन्फ्रेंसेस बनाना है। इन्फ्रेंसेस हम किसे कहते हैं? इन्फ्रेंसेस होते हैं मफरूज़ात के, आप जो वैल्यूज़ दे रहे हो, आप मफरूज़ात जो बना रहे हो वो आपके पास क्या है। देखिए हमारे पास एक होता है डिस्क्रिप्शन डेटा होता है, एक inferencial statistics होते हैं। descriptive statistic जो होती है वो डेटा को डिस्क्राइब कर रही होती है। inferencial statistics क्या होती है? आपके डेटा के बारे में प्रिडिक्ट कर रही होती है, वो predictions दे रही होती है, आने वाले फ्यूचर के बारे में बता रही होती है। मैं इसकी आपको एक एग्जांपल देती हूँ। जैसे कि आप कहते हो कि आप सिक्स मंथ का सिक्स मंथ का जो ग्रॉसरी का रेट है या जो आप घर में किचन में यूज़ कर रहे हो या फॉर एग्जांपल सिक्स मंथ के आप प्रीवियस टेस्ट ले लो, ठीक है, प्रीवियस टेस्ट अगर आप ले रहे हो, उनकी एवरेज निकाल रहे हो, समरी निकाल रहे हो, that is called the descriptive data, क्योंकि वो डिस्क्राइब कर रहे हैं। प्रिडिक्शंस क्या होते हैं या inferencial statistics क्या होते हैं, जब आप इन सिक्स मंथ के टेस्ट की बेस पे ये रिजल्ट प्रोवाइड करते हो कि ये गर्ल या बॉयज़ जो भी आपके स्टूडेंट्स हैं वो टॉप करेंगे, तो ये हमने इन्फ्रेंसेस बना ली, मफरूज़ात बना रहे हैं, लेकिन किस चीज़ पे बनाए कि जो आपने बेस प्रीवियस परफॉर्मेंस है उसकी बेस पे नेक्स्ट हम रिजल्ट जो है वो इन्फ्रेंसेस बना रहे हैं, that is called the inferences statistic. Branches of statistic यही मैं अभी आपके साथ डिस्क्राइब कर रही हूँ कि हमारे पास टू ब्रांचेज ऑफ statistic है। अब टू ब्रांचेज ऑफ statistics जो है मैं उनको डिस्क्राइब करती हूँ कि हमारे पास क्या क्या आ रही हैं। देखिए स्टूडेंट, हमारे पास एक होती है descriptive statistics होती है और एक हमारे पास क्या होती है inferencial statistic होती है। Descriptive statistic क्या होती है, जो आपकी चीज़ों को डिस्क्राइब करती है वेरी ब्यूटीफुली, ठीक है, वो समराइज करती है। एंड inferencial statistics क्या होती है, जो कि predictions बनाती है, हाइपोथेसिस बनाती है, इन्फ्रेंसेस बनाती है, आपके मफरूज़ात बनाती है। अब देखो हम कहते हैं, यहाँ हम जो बात करें, हम कहते हैं involve organizing, summarizing and displaying data, describe the important characteristic of data, tables, charts, averages, percentages, it's all included in the descriptive statistic. Simply अगर आप इस चीज़ को नोट करो ना कि जो डेटा को डिस्क्राइब करते हैं, समराइज्ड करते हैं, that is called the descriptive statistic. और inferencial statistics क्या है, जो आपके डेटा को क्या करते हैं, कंक्लूजन प्रोवाइड करते हैं, इन्फ्रेंसेस बनाता है इंटायर पॉपुलेशन के बारे में। अब ये आपको एग्जांपल भी दे दिया गया है, ठीक है, कि आपके पास टोटल तीन वर्कर्स अगर हैं, आप इन्फ्रेंसेस कर रहे हो कि इनकी परफॉर्मेंस अच्छी जा रही है, आप वर्क जो कर रहे हैं वो अच्छा जा रहा है, अपना business स्प्रेड हो रहा है, तो देखिए आपके पास कितने ज़्यादा एम्प्लॉयर्स होंगे, कि, कितने ज़्यादा एम्प्लॉयर्स इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं और ले सकते हैं। अच्छा, स्टेटिस्टिकल मेथड्स आ जाते हैं, बड़ा ही अच्छा ग्राफ बनाया गया है, इसमें मैं आपको बताती हूँ कि स्टेटिस्टिकल मेथड्स को हम डिवाइड करते हैं descriptive statistic, inferential, they are the both branches of statistics हैं। स्टेटिस्टिकल मेथड जो हैं वो जो ब्रांचेज हैं statistic वो टू हैं, एक आपके पास descriptive statistic है, एक inferencial statistic है। Descriptive statistic में जो चीज़ आप समराइज कर रहे होते हो, डिस्क्राइब कर रहे होते हो, जैसे कि टेबल्स हैं, डायग्राम्स हैं, समरी है। इसी तरह इन स्टेटिस्टिकल inferencial statistic में क्या है कि generalizing the generalizing the results होता है obtain from the sample to the population की, जिसमें आप जनरेट कर रहे होते हो रिजल्ट्स को, that is inferential statistic. आप पिछली बेसिस पे समराइज डेटा पे आप जो इन्फ्रेंसेस बना रहे हो, that is called the inferential statistic. Inferential statistic मजीद फर्दर टू काइंड्स में डिवाइड हो जाता है। एक हमारे पास होता है एस्टिमेशन, एक हाइपोथेसिस टेस्टिंग। मैं अभी आपको बना रही थी, बता रही थी जब आप कह रहे थे कि इन्फ्रेंशियल मेथड्स हमारे पास जो गिवन होती हैं उसमें हमारे पास क्या होता है, हाइपोथेसिस गिवन होता है। हाइपोथेसिस क्या होते हैं, hypothesis is a statement which enable us to decide whether to accept or reject the statement on the basis of sample collected from population, that is called the hypothesis testing. Hypothesis testing students आपके पास क्या होता है कि आप कोई स्टेटमेंट बनाते हो, फिर उस स्टेटमेंट को आप देखते हो population में से sample data कलेक्ट करते हो, फिर उस sample data के रिजल्ट की बेस पे आप बताते हो कि जो स्टेटमेंट आपने ट्रू दी है, ठीक है, क्या वो ट्रू है, क्या उसे एक्सेप्ट करना चाहिए या रिजेक्ट करना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको डिजीज़ का कहा bio statistics के हिसाब से। एस्टिमेशन क्या होता है कि हम फार्मूला अप्लाई करके एक जो एक स्पेसिफिक रिजल्ट अप्लाई करते हैं ना, और वो जो हमारे पास रिजल्ट आता है वो तमाम प्रोसेस हमारे पास होता है एस्टिमेशन। एस्टिमेशन मैं सिंपल एक एग्जांपल देती हूँ, जिस तरह हम mean फाइंड करते हैं। अब फॉर एग्जांपल mean, mean ये हमारे पास है एस्टिमेटर, ये हमारे पास क्या आ गया एस्टिमेटर, ये हमारे पास एस्टिमेटर है और आपके पास जो फिक्स रिजल्ट आया that is called the estimate. आपके पास क्या estimate, the process of estimator using the estimator to find an specific estimate that is called the estimation. ये फुल आपके पास क्या आ जाता है, एस्टिमेशन आ जाता है। और ये पॉइंट एस्टिमेटर होता है, इंटरवल एस्टिमेशन में मजीद डिवाइड हो जाते हैं। पॉइंट एस्टिमेशन क्या होते हैं कि जब आपके पास answer have only single value, when answer represent only a single value, जब आपका answer only represented in a single value that is called the point estimate. Interval estimate क्या होता है, when you have the range of the values that is called the interval estimate. तो वो आपके पास क्या आ जाते हैं इंटरवल एस्टिमेट, जब आपके पास क्या आ जाते हैं रेंज गिवन होती है। लास्ट टॉपिक मैं आपको पढ़ाती हूँ, फिर मैं नेक्स्ट आपको पढ़ाऊंगी use and application of statistics क्या है कि कंपैरिजन में हमें आसानी होती है। Messages of figures, it simplifies the message of figures हमें प्रोवाइड करते हैं। It helps formulating and testing of hypothesis, अभी हम पढ़ रहे हैं एस्टिमेशन के लिए, predictions के लिए, डिस्क्राइबिंग ऑफ द डेटा के लिए यूज़ होता है। तो ये आज का हमारा लेक्चर था। I hope student आपको पसंद आया होगा। अगर आपको फिर भी किसी किस्म की प्रॉब्लम है आप मुझसे डिस्कस कर सकते हो। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।